हेलो बेटा, आज हम Educart 2021 का सिंपल पेपर सॉल्व करेंगे। इसमें पहले हम बेटा सॉल्व करें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ये 3 मार्क्स के एग्जाम में आते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन हमारा जो है, है prove that root five is an irrational number. यहाँ हमें रूट फाइव को इरेशनल प्रूव करना है। तो पहले बेटा हम इरेशनल प्रूव करने के लिए पहले क्या करेंगे, इसको मानेंगे कि ये हमारा रेशनल नंबर है। तो let root is, is a rational number, rational number, rational number. तो इसको हम लिखेंगे क्या कहते हैं, पी बाई क्यू के फॉर्म में, तो हो जाएगा root five equal to P by Q. तो ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो गया। तो बेटा जहाँ पे हमारा पी एंड क्यू जो है ये को प्राइम नंबर होते हैं, क्या कहते हैं, where Q and P, P are coprime, coprime number and जहाँ पे क्यू हमारा does not equal to zero होगा, जो हमारा डिनोमिनेटर होगा बेटा ये क्यू, क्यू ये ज़ीरो नहीं होगा, हमेशा कोई नंबर ही होगा। तो फिर स्क्वायरिंग, अब जो ये इक्वेशन फर्स्ट है इसका हम दोनों साइड में स्क्वायर करेंगे। Squaring both side root five equal to P by Q, squaring both side, squaring both side we get. तो इसका जब हम स्क्वायर करेंगे बेटा तो हमारा क्या हो जाएगा, रूट फाइव का स्क्वायर पी, पी अपान क्यू का स्क्वायर, तो ये हमारा हो जाएगा फाइव, इधर हो जाएगा P square upon Q square. तो क्या कहते हैं, अगर हम यहाँ पी की वैल्यू निकालें तो हमारा क्या हो जाएगा, P square equal to five Q square. इसको हम इक्वेशन सेकेंड मान लेते हैं। यहाँ देखो जो हमारा पी स्क्वायर है वो फाइव क्यू स्क्वायर है, तो इसका मतलब जो हमारा पी स्क्वायर है वो फाइव से डिविजिबल है। तो इसको लिखेंगे हम P square is divisible by five, by five. तो अगर हमारा पी स्क्वायर फाइव से डिविजिबल है तो मतलब यहाँ जो पी होगा वो भी तो हमारा बेटा फाइव से डिविजिबल होगा। तो लिखेंगे क्या कहते हैं, P is a also divisible, also divisible by five. तो यहाँ पे हमारा पी भी डिविजिबल होगा। तो क्या कहते हैं, अब हम जो पी स्क्वायर है या इसको हम कुछ मानेंगे कि जैसे कुछ भी ले लेते हैं, लेट पी की वैल्यू हमारा यहाँ पे जैसे फाइव है तो फाइव ले लिए, क्यू स्क्वायर की जगह एम ले लिए, फाइव एम हो गया। तो putting the value of P in equation second, जो पी की वैल्यू है इसको हम इक्वेशन सी में, सेकेंड में पुट करेंगे बेटा। पुट करेंगे तो क्या आएगा हमारा, आएगा लिख, पहले लिखेंगे putting the value, Putting the value value of P in equation second we get. तो इसको हम सेकेंड में पुट करेंगे। तो हमारा इक्वेशन सेकेंड क्या है, P square equal to five Q square है। तो यहाँ पे हमें पी की वैल्यू क्या मिली है, फाइव एम का होल स्क्वायर हो जाएगा, इधर हमारा हो जाएगा फाइव क्यू का स्क्वायर। तो इसको जब हम करेंगे तो हमारा हो जाएगा फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव एम स्क्वायर, इधर हो जाएगा फाइव क्यू स्क्वायर। तो इस फाइव से ये फाइव कट जाएगा ना, तो हो जाएगा five M square equal to Q square. तो यहाँ पे हमें बेटा मिली थी जो पी स्क्वायर की वैल्यू मिली थी फाइव क्यू स्क्वायर, और जो हमें क्यू की वैल्यू मिली ये मिली फाइव एम स्क्वायर। तो अगर क्या कहते हैं इसको इक्वेशन थर्ड मानते हैं, ये हमारा इक्वेशन थर्ड हो गया। तो जब यहाँ पे लिखेंगे जैसे ऊपर लिखे थे हम कि P P square is divisible by five, P is also divisible five, तो यहाँ जो हमारा क्या कहते हैं क्यू है, ये क्यू देखो फाइव क्यू स्क्वायर फाइव से डिविजिबल होगा इसका मतलब, तो पी क्यू भी हमारा आल्सो डिविजिबल होगा फाइव से। तो यहाँ भी हम लिखेंगे बेटा सेम, क्या लिखेंगे, Q square is divisible by divisible by five, क्योंकि यहाँ क्यू स्क्वायर हमारा फाइव से डिविजिबल है। तो लिखेंगे Q is also divisible also divisible by five. तो यहाँ हमारा क्यू क्या, ये भी हमारा डिविजिबल होगा फाइव। तो बेटा अब हम लिखेंगे क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर हमारा कितना है, फाइव एम स्क्वायर है, और क्या कहते हैं पी स्क्वायर हमारा कितना है, फाइव क्यू स्क्वायर है। तो यहाँ दोनों में कॉमन क्या है हमारा फाइव, एच सी एफ हमारा क्या आएगा, एच सी एफ हमारा फाइव आएगा। तो लिखेंगे फ्रॉम, इसको लिखेंगे कैसे बेटा, इसको लिखेंगे from equation second and third, second and third P and Q having common, having common factor, common factor five, five हमारा कॉमन फैक्टर है। तो लिखेंगे this contradiction, this contradiction, contradiction is arises, arises because of our incorrect assumption, incorrect assumption. यहाँ पे बेटा हम ऊपर क्या माने थे, रूट फाइव को हमें क्या प्रूव करना था, दिया गया था कि रूट फाइव को हमें क्या थे इरेशनल प्रूव करना है, लेकिन हम ऊपर फिर क्या माने थे कि रूट फाइव हमारा रेशनल है, तो हम प्रूव करेंगे कि हमारा इरेशनल कैसे होगा। तो जब हम यहाँ पे हमें प्रूफ हो गया ये रूट फाइव हमारा इरेशनल है ही नहीं, तो अब क्या होगा, रेशनल नहीं है तो इसका मतलब ये इरेशनल होगा। तो लिखेंगे hence root five is Root five is irrational number, irrational, irrational number. यहाँ पे हमें प्रूफ हो गया कि हमारा रूट फाइव इरेशनल नंबर है, इरेशनल नंबर बेटा, यही हमें प्रूव करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बेटा हमें यहाँ प्रूव करना है टू प्लस रूट फाइव को इरेशनल, तो इसको लिखेंगे, ये क्या है वन सेकेंड, तो पहला सेकेंड क्वेश्चन है prove that two plus five root three is an irrational number given that root three is an irrational number. यहाँ पे दिया गया है कि रूट थ्री इरेशनल नंबर है और हमें इसको इरेशनल प्रूव करना है, तो इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ भी पहले मानेंगे कि ये हमारा रेशनल नंबर है, पहले रेशनल नंबर मान के तब हम प्रूव करेंगे इसको इरेशनल। तो लिखेंगे let, let two plus five root three is a rational number, rational number. तो इसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखेंगे बेटा, पहले two plus five root three equal to P by Q, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे, जहाँ पे पी एंड क्यू हमारा को प्राइम नंबर है, where P and Q are coprime, coprime number, Q does not equal to zero होगा हमारा। तो अब इसको करेंगे कैसे बेटा, यहाँ जो two plus five root three है equal to P by Q, इसको हम क्या कहते हैं, ये यहाँ पे टू जो है प्लस में है, इधर आएगा तो हमारा माइनस में हो जाएगा, लिखेंगे five root three equal to P by Q minus two आ जाएगा। तो अगर क्या कहते हैं फाइव रूट थ्री इसको हम सॉल्व करेंगे, इसको क्या हो जाएगा हमारा P minus two Q upon Q हो जाएगा, इसका एलसीएम लिख के करेंगे। अब यहाँ जो फाइव है ये हमारा मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो हमारा क्यू के साथ आ जाएगा, तो हो जाएगा root three equal to P minus two Q upon five Q. तो यहाँ पे क्या मिला, ये हमारा क्या मिला, ये हमें रे-, रेशनल नंबर मिल गया, ये हमारा रेशनल नंबर होता है, क्योंकि आपको पहले भी बताए थे कि कई सारे क्वेश्चन इस तरह हम बेटा सॉल्व कर चुके हैं पहले भी। तो यहाँ क्यू ये हमारा रेशनल नंबर हो गया और रूट थ्री हमारा इरेशनल नंबर हो गया, इरेशनल, इरेशनल। और आपको क्या बताए थे कि इरेशनल, इरेशनल इंटू रेशनल का जो हमें मिलता है प्रोडक्ट, वो क्या होता है, हमेशा इरेशनल ही मिलता है। ये सब हम आपको पहले भी ऐसे नोट में सॉल्व कराए थे, बताए थे जहाँ पे अच्छे से, आप अगर इसके पहले का वीडियो देखे होंगे तो बेटा ये हो गया। तो यहाँ लिख लेंगे पी एंड क्यू आर हमारे इंटीजर है, P and Q are integer, इंटीजर हो गया। तो जो ये है P minus two Q, P minus two Q upon five Q is a rational number, is a rational number, rational number, ये हमारा इरेशनल नंबर है। तो बट रूट थ्री देखो हमें यहाँ क्वेश्चन में भी बेटा दिया गया है कि रूट थ्री हमारा जो है इरेशनल है, तो यहाँ लिखेंगे but root three is a irrational number, irrational number हो गया हमारा। तो अब क्या लिखेंगे, तो जो हमने एज्यूम किया, जो हमने माना कि क्या कहते हैं टू प्लस रूट फाइव हमारा रेशनल है, ये हमारा तो रॉन्ग प्रूफ हो गया बेटा, क्योंकि रूट फाइव हमें इरेशनल मिल गया, तो इसके साथ है तो हमारा इरेशनल ही तो हो जाएगा पूरा प्रोडक्ट। तो लिखेंगे this contradiction, this contradiction is arises because of our incorrect assumption, incorrect assumption, ये हमारा इनकरेक्ट एजम्पशन हो गया। तो हेंस हमें प्रूफ हो गया, क्या प्रूफ हो गया कि two plus root two plus five root three हमारा इरेशनल है, two plus five root three is irrational.